नमस्कार दोस्तों, अगर आप रोटी चपाती खाते खाते बोर हो गए हैं तो इस तरह से एक नई रेसिपी आप बनाइए जिसको बोलते हैं सूजी के appam. ये तवा appam है दोस्तों, इसको बनाना बिल्कुल इजी है, पाँच मिनट में आप बना सकते हैं। सबसे पहले हमारा मिशन है आप लोग को खाना बनाना सिखाना। तो अगर आप हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। इस तरह के जालीदार appam देखने के लिए इस तरह का रेसिपी बहुत इजी है, सुबह के भाग दौड़ में भी बहुत जल्दी बन के तैयार होगा दोस्तों। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो के लास्ट में एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा जिससे हमें पता चले हमारा रेसिपी कैसा बनता है दोस्तों। देखिए, एक बर्तन लेना है, एक बाउल लेना है, एक बाउल से दो Baul सूजी लीजिए, उसी बाउल से दो Baul दही। दही ज़्यादा खट्टा ना लीजिएगा। दो Baul सूजी, दो Baul दही, इसको लेकर के बढ़िया से मिक्स करके चला लेना है। इसको चलाने के बाद में पाँच मिनट तक फूलने के लिए ढक के ढक्कन से रख दीजिए। देखिए बढ़िया से ये मिक्स हो गया है, ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। थोड़ा सा पानी और इसमें डालिएगा जिससे बढ़िया से बैटर तैयार हो जाए। अब इसको बैटर बहुत परफेक्ट तैयार होगा। इस तरह से घोल बनाइएगा, इतना ही लिक्विड बनाना है दोस्तों। अब इसको ढक्कन से ढक देना है। पाँच मिनट छोड़ करके फिर इसे मैं दिखा रही हूँ। देखिए कितना बढ़िया फूल गया है, बहुत बढ़िया फूल गया है सूजी। अब इसको एक मिक्सी जार में फाइन पेस्ट बना लेना है। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए जिससे हर एक नई नई रेसिपी हमारा सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। इसलिए हमें सपोर्ट कीजिए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए फाइन पेस्ट बन गया है, इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब इसमें हल्का सा नमक, स्वाद अनुसार नमक नहीं लेना है, हल्का सा नमक लीजिए। और उसी चम्मच से दो chammach fruit salt, जिसको ino बोलते हैं, इसको अब मिक्स करके चला लेना है। ino डालने के बाद इसे एक मिनट तक चलाना है, फेंट लेना है बढ़िया से, जिसे बढ़िया से बबल्स आने लगे। अब इधर तवा गरम हो गया है दोस्तों। ino मिक्स करने के बाद तुरंत इसे बनाने लगिए। एकदम हल्का गरम तवा रहना है।
मीडियम फ्लेम आंच रखिएगा। अब इस पर एक एक कलछुल डाल करके ऊपर से कवर ढक्कन से करके पकाइए। देखिए कितना बढ़िया जाली बन रहा है दोस्तों, बहुत ही जालीदार ये appam बना है। तो इसको एकदम इजी तरीका मैं बता रही हूँ, ये पाँच से छः मिनट में आप झटपट बना सकते हैं। सुबह के भाग दौड़ में भी बना सकते हैं, लंच के लिए, नाश्ता के लिए, टिफ़िन के लिए और शाम के डिनर के लिए भी आप बना सकते हैं इस तरह से। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों इस तरह से अगर बनाइएगा तो। और एकदम बिल्कुल इजी तरीका है, बिना तेल के ये appam बन के तैयार हो रहा है। इसमें एक बूंद भी तेल नहीं लगेगा दोस्तों, अगर इस तरह से appam बनाइएगा तो। एकदम बिना तेल के जालीदार appam बन के हो गया तैयार। इस तरह से आप एक बार ज़रूर बनाइए जालीदार appam. तेल एक बूंद भी नहीं लगेगा दोस्तों, ये बहुत हेल्दी होगा, बहुत ही टेस्टी होगा। इस तरह से सॉफ्ट नरम मुलायम appam एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमारा चैनल को सपोर्ट दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन अभी तक प्रेस नहीं किए हैं तो प्रेस कर दीजिएगा, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। अब इसको मैं आलू के सब्जी के साथ परोस रही हूँ। ये आलू के सब्जी का रेसिपी मैं दे दी हूँ, उसको आप देख लीजिएगा कैसे मैं बनाई हूँ। इसे मूंगफली के चटनी के साथ भी बना सकते हैं, सांभर के साथ भी बना सकते हैं, खिला सकते हैं। तो इस तरह से बनाइए। हमें एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे अगले video में। Bye bye.